नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने YouTube channel perfect mobile solution पर। दोस्तों मेरे पास ये जो हैंडसेट है ओप्पो ब्रांड का है, आप देख सकते हैं यहाँ देखिए नीचे की तरफ ओप्पो की ब्रांडिंग है और दोस्तों मॉडल नंबर है oppo A33। ध्यान से सुनिए, मॉडल नंबर है oppo A33 और दोस्तों डिवाइस का जो सीपीएच है वो है 2137। ओके, और दोस्तों डिवाइस हमारी ऑन है और डिवाइस में प्रॉब्लम ये है दोस्तों कि डिवाइस हमारी पैटर्न लॉक है। ठीक है, मैं सिंपल यहाँ से डिवाइस को unlock करता हूँ और ये देखिए ड्रा unlock पैटर्न और डिवाइस हमारी पैटर्न लॉक है। ओके, तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा oppo A33 को hard reset करने का तरीका। ध्यान से समझिए दोस्तों, इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ मैं आपको बताऊंगा oppo A33 को hard reset करने का तरीका। अब डिवाइस को hard reset करने के लिए आपको डिवाइस का पैटर्न, पिन या पासवर्ड ये आपको मालूम होना चाहिए। अगर आपको डिवाइस का पैटर्न, पिन या पासवर्ड नहीं मालूम है तो दोस्तों आप ओप्पो के किसी भी डिवाइस को hard reset नहीं कर पाएंगे। ठीक है, ये चीज आपको ध्यान देना है। इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ और सिर्फ डिवाइस को hard reset करने का तरीका बताने जा रहा हूं। ठीक है, तो आपको करना क्या होगा दोस्तों, सबसे पहले तो दोस्तों आपको डिवाइस को hard reset करने के लिए इसे पावर ऑफ करना होगा। तो आप सिंपल पावर बटन को प्रेस करें, ठीक है, और सिंपली यहां से डिवाइस को पावर ऑफ कर दें। ओके, डिवाइस हमारी पावर ऑफ हो गई। और अब आते हैं दोस्तों डिवाइस के राइट साइड में। डिवाइस के राइट साइड में आएंगे दोस्तों तो यहाँ पे आपको पावर unlock बटन देखने को मिलेगी और आएंगे डिवाइस के लेफ्ट साइड में तो यहाँ पे आपको वॉल्यूम अप और वॉल्यूम डाउन बटन देखने को मिलती है। ओके, अब दोस्तों डिवाइस को hard reset करने का जो मेथड है वो मेथड सबसे पहले मैं आपसे शेयर कर देता हूं, उसके बाद ये चीज मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा। ठीक है, तो आपको करना क्या है दोस्तों, सबसे पहले तो आपको डिवाइस को पावर ऑफ कर लेना है। ओके, पावर ऑफ करने के बाद आपको करना यह है दोस्तों, वॉल्यूम डाउन और पावर बटन, ध्यान से सुनिएगा, ये जो वॉल्यूम डाउन बटन है, वॉल्यूम डाउन बटन और पावर बटन, इन दोनों बटन को एक साथ प्रेस करना है। ठीक है, जैसे ही आपकी डिवाइस हल्का सा वाइब्रेट करेगी और आपको ओप्पो का लोगो दिखेगा, आप दोनों बटन से अपनी फिंगर हटा लेंगे। ठीक है, इतना करने के बाद आपकी डिवाइस टोटली recoverymode पे एक्टिव हो जाएगी। ठीक है, अब चलिए ये चीज मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखा देता हूं। ये देखिए दोस्तों, डिवाइस हमारी पावर ऑफ है और ये रहा वॉल्यूम डाउन और पावर बटन, इन दोनों बटन को मैं एक साथ प्रेस करूंगा। डिवाइस हमारी हल्का सा वाइब्रेट करेगी और ऑन होगी, हम दोनों बटन से अपनी फिंगर हटा लेंगे। ठीक है, अब यहां देखिए ओप्पो का लोगो दिखा, आपको कुछ सेकंड वेट करना है और आप देखेंगे दोस्तों कि आपकी डिवाइस टोटली recoverymode पे एक्टिव हो जाएगी। और ये देखिए दोस्तों, जैसा कि मैंने आपसे बताया, आप देख सकते हैं डिवाइस हमारी टोटली recoverymode पे एक्टिव हो चुकी है और आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलेगा। ओके, अब यहाँ दोस्तों आप देखेंगे तो ऊपर की तरफ इंग्लिश लैंग्वेज है और नीचे की तरफ कुछ चाइनीज लैंग्वेज है, ठीक है। हमारे लिए जो कंफर्टेबल लैंग्वेज है दोस्तों वो है इंग्लिश। तो हमको करना क्या होगा, यहाँ पे सिंपल इंग्लिश पे क्लिक करना होगा, ठीक है। तो चलिए इंग्लिश पे क्लिक करते हैं। जैसे ही आप इंग्लिश पे क्लिक करेंगे तो ऊपर की तरफ लिख के आएगा कलर्स रिकवरी और यहाँ रिकवरी के बहुत सारे ऑप्शन आपको नीचे की तरफ शो करेंगे, ठीक है। अब चूंकि दोस्तों डिवाइस को हमें Hard reset करना है इसलिए हमें सिंपल क्लिक करना होगा थर्ड वाले ऑप्शन पे, यानी कि वाइप डेटा वाले ऑप्शन पे। तो हम सिंपल यहाँ वाइप डेटा पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप वाइप डेटा पे क्लिक करेंगे दोस्तों, अब यहां देखिएगा, यहां बोल रहा है please draw lock screen pattern. तो मैंने आपको पहले ही बताया कि डिवाइस को Hard reset करने के लिए डिवाइस का पैटर्न, पिन या पासवर्ड आपको मालूम होना चाहिए। अगर दोस्तों आपको डिवाइस का पैटर्न, पिन या पासवर्ड नहीं मालूम है तो आप oppo A33 को Hard reset नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो अब आपको करना क्या होगा दोस्तों, पैटर्न, पिन या पासवर्ड आपने जो भी लगा रखा है आपको यहाँ पे सिंपल ड्रा करना होगा। तो हमने पैटर्न लगाया है और हमको पैटर्न यहाँ पे ड्रा करना है, तो हम यहाँ पे पैटर्न ड्रा करेंगे। जैसे ही आप सही पैटर्न, पिन या पासवर्ड ड्रा करेंगे तो आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस आएगा। ऊपर की तरफ लिखा है वाइप डेटा और नीचे की तरफ वाइप डेटा और फॉर्मेट डेटा, दो ऑप्शन है, ठीक है। तो आपको करना क्या होगा दोस्तों, सिंपली नीचे वाले ऑप्शन पे यानी कि फॉर्मेट डेटा पे क्लिक करना होगा। और जैसे ही आप फॉर्मेट डेटा पे क्लिक करेंगे आपके सामने दो ऑप्शन आएगा, कैंसल और फॉर्मेट, ठीक है। तो आपको सिंपली फॉर्मेट पे क्लिक करना है। लेकिन एक मिनट दोस्तों, यहां जैसे ही आप फॉर्मेट पे क्लिक करेंगे आपके डिवाइस का सारा का सारा डेटा यहाँ पे इरेज हो जाता है, ठीक है। आपका म्यूजिक, फोन, कॉन्टेक्ट जो भी हो वो सारा का सारा यहाँ पे डिलीट हो जाता है। ये चीज आपको ध्यान देना है। तो बेटर होगा दोस्तों कि आप पहले से बैकअप कर लें, उसके बाद ही आप अपने डिवाइस को Hard reset करें, ठीक है। तो चूंकि हमें डिवाइस को Hard reset करना है इसलिए हमें सिंपल क्लिक करना होगा फॉर्मेट पे। और जैसे ही मैं फॉर्मेट पे क्लिक करूंगा, ये देखिए वाइपिंग प्रोसेस जो है कि ये, अ, स्टार्ट हो गया। आपको यहाँ कुछ सेकंड वेट करना है और जैसे ये वाइपिंग प्रोसेस कंप्लीट होगा दोस्तों आपको वाइप्ड सक्सेसफुली का यहाँ पे मैसेज आ जाएगा, ठीक है। तो आप कुछ सेकंड वेट करें। और ये देखिए दोस्तों, फाइनली आप देख सकते हैं यहाँ पे ये मैसेज आ गया वाइप्ड सक्सेसफुली का। ये जो मैसेज जिसके बारे में मैं आपसे बात कर रहा था, ये देखिए मैसेज आ गया, ठीक है। अब आपको करना क्या है दोस्तों, सिंपल यहाँ ओके पे क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप ओके पे क्लिक करेंगे आपकी डिवाइस oppo A33 यहाँ पे रिबूट हो जाएगी, यानी कि रिस्टार्ट हो जाएगी। अब ये देखिए डिवाइस हमारी रिस्टार्ट हो गई और अब आपको वेट करना है डिवाइस को पूरी तरह से चालू होने के लिए, ठीक है। तो आप वेट करिए। अ, इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बता रहा हूं oppo A33 को Hard reset करने का तरीका, ठीक है। याद रहे दोस्तों, अगर आपको डिवाइस का पैटर्न, पिन या पासवर्ड नहीं मालूम है तो आप अपने डिवाइस को Hard reset नहीं कर पाएंगे। तो डिवाइस को हमने Hard reset किया है, तो Hard reset करने के बाद डिवाइस चालू होने में वक्त लगता है, तो आपको यहाँ पे वेट करना होगा।
और ये देखिए दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया, डिवाइस हमारी रिबूट होने के बाद पूरी तरह से एक्टिव हो चुकी है, आप देख सकते हैं, ठीक है। और अब करना क्या होगा दोस्तों, डिवाइस जब हमारी रिबूट होने के बाद पूरी तरह से एक्टिव हो जाएगी तो कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा, ओके। और अब आपको करना क्या है दोस्तों, सिंपल ये एंड्रॉयड सेटअप कंप्लीट करना है, ठीक है। तो चलिए ये एंड्रॉयड सेटअप कंप्लीट कर लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप चाहें तो सिंपल एंड्रॉयड सेटअप भी कंप्लीट कर सकते हैं, या मैं आपको सिंपल तरीका बता देता हूं एंड्रॉयड सेटअप कंप्लीट करने का, ठीक है। आपको करना क्या होगा दोस्तों, बहुत आसान है, कुछ सेकंड लगेंगे और आपके डिवाइस का जो ये एंड्रॉयड सेटअप है ये पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। आपको करना क्या होगा दोस्तों, नीचे की तरफ दो ऑप्शन आप देख रहे हैं, इमरजेंसी कॉल और नेक्स्ट। तो आपको सिंपल इमरजेंसी कॉल पे क्लिक कर देना है, ओके। और यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक कोड डायल करते ही आपके डिवाइस का एंड्रॉयड सेटअप पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो वो कोड है दोस्तों स्टार हैज एट वन थ्री, ठीक है। ध्यान से देख लीजिए, इसे नोट डाउन कर लीजिए। आपको ये कोड डायल करना है स्टार हैज एट वन थ्री और उसके बाद आपको सिंपल हैश डायल कर देना है, ठीक है। अब यहाँ दोस्तों कुछ सेकंड लगेगा और आपके डिवाइस का एंड्रॉयड सेटअप ऑटोमेटिकली बिल्कुल सेट हो जाएगा, आपकी डिवाइस पूरी तरह से एक्टिव हो जाएगी, ठीक है। अब ये देखिए, हमें कहीं कुछ नेक्स्ट करने की जरूरत नहीं पड़ी, नेक्स्ट नेक्स्ट करना पड़ता है, उसमें काफी टाइम लगता है, लेकिन सिंपल एक कोड डायल करेंगे और आपके डिवाइस का जो है कि एंड्रॉयड सेटअप ऑटोमेटिकली ये जो है कि सेट हो जाएगा, आपकी डिवाइस पूरी तरह से एक्टिव हो जाएगी। मुझे उम्मीद है दोस्तों कि मेरी इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने oppo A33 को बहुत आसानी से घर बैठे-बैठे Hard reset कर पाएंगे। अगर दोस्तों मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है, तो दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करें। तो वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.